जै जोहार हमर 36 गड़ देख रहे हैं आप मैं हूँ ललित प्रजापती शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ रायपुर में पेपर फैक्ट्री में आग लगी है और आग पर काबू पानी की कोशिच लगातार जारी है आग बुझाने में दमकल की टीम जुटी हुई है मौके पर पुलिस प्रशाशन के अधिकारी पहुँच गए हैं मंदिर हसौद थानक शेत्र का ये पूरा मामला है तो बड़ी खबर रायपुर में पेपर फैक्ट्री में आग लगी और देखते ही आग फैलती चली गई तस्वीरों को देखकर आप समझ सकते हैं किस तरह से आग लगी और फिर लगातार फैलती चली गई आग पर काबु पाने की कोशिश लगातार जारी है दमकल मौके पर है और फायर फाइटर्स कोशिश कर रहे हैं न्यूजेटीन मध्य प्रदेश चतीजगर पर एक्स्क्लूजिव तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं रायपुर की तस्वीरें मौके पर पुलिस प्रशाशन के अधिकारी पहुचे हुए हैं मंदिर हसोद थानाक्षेत्र का ये पूरा मामला है पेपर की फैक्ट्री होनी के वज़े से आग तेजी से फैलती चली गई इस थानी ये भाषा में पुठ्था फैक्ट्री भी इसे बोलते हैं हार्ड कवर जिसे आप गत्ता काटन कहते हैं जिसका अस्तमाल होता है काटन मनाने में मंदिर हसोद थानाक्षेत्र में ये फैक्ट्री है जहां आप पर काबू पानी की कोशिश लगातार जारी है नौत अपे की शुरुआत तपते शहर और इन सब के बीच अभी बेमेत्रा की बारूत फैक्ट्री में ब्लास्ट का मामलाई ठड़ना ने पड़ा और अब पेपर फैक्ट्री में आग लग गई है सायोगी ममता हमारे साथ जुड़ी हुई है ममता क्या कुछ अपडेट इस वक तक आग पर काबू पाया जा सका बिल्कु लेकि राइपुश लगे मंदिर रसोष के पेपर फैक्ट्री में ब्लिशन आग लग लगी थी और दंगर के तीन वहान मौके पर थे अच्छी बात यह है कि किसी को कोई इस तरह से कोई इंजर्ट नहीं हुआ है और सही समय पर जो है इसका पता लग गया इसका कारण यह भी माना जा रहा है क्योंकि सुबर से बेमितरा ब्लास्त को लेकर प्रदेश्मन में खबरें लगाता कर रही थी प्रदेश्मन आ रही थी और ऐसे में नजर सभी लोगों ने रखी हुई थी तो सही समय पर नजर भी पढ़ गई और इस पर तुरंद जो है वो दमकेल की जो तीम है उसको मौके पर रवाना किया गया प्रदेश्मन में बड़ा अब्रेट आपको पता देए इस ब्लास्ट का एक CCTV फूटेज सामने आया आया ब्लास्ट के साथ ही भूकम जैसा हैसास हुआ दमाके के साथ मानो धर्ती थर्रा गई हो जो CCTV कैमरा था वो भी एकदम से हिल जाता है इस ब्लास्ट के दौरान बारूद फैक्ट्री ब्लास्ट में ये बड़ा अबडेट आपको पता देए जब ये ब्लास्ट हुआ मानो मलबे में लोग दबते चले गए ये CCTV जो इस पूरे घटना क्रम जिसका फूटेज हम आपको दिखा रहे हैं वो भी पूरी तरह हिल गया और इसमें लगातार अपडेट इस पूरे मामले को लेकर आ रहे हैं बेमेत्रा ब्लास्ट मामले में एक और बड़ा अपडेट आपको पता देए फैक्ट्री के बाहर तनाव के स्थिती है मौके पर पुलिस के जवान तैनाथ हैं कई लोगों के मलवे में दवे होने की बात अभी भी कही जा रही है फैक्ट्री का पूरा एरिया करीब 40 सेकर 50-50,000 स्क्वेर के स्क्वेर फीट में तीन सैटप लगे हुए थे इसमें से एक सैटप में ब्लास्ट हुआ है अब तक जो जानकारी संजय चौधरी इसके मालिक है और तकरीबन 28 साल से ये फैक्ट्री चल रही है स्पेशल ब्लास्ट लिमिटेड ये इस फैक्ट्री का नाम है तनाव की स्थितियां बनी हुए ये बाहरी पुलिसबल तैनात किया गया है तो राहत और बचाव कारी के बीच अपडेट ये भी के तनाव जैसे इस्थितियां बन रही है लोगों की नाराजगी लगातार बढ़ते जा रही है बारुष फैक्ट्री में जो ब्लास्ट हुआ है उसके बाद जो घायल है उनको यहां पर राजधानी राइपूर के मेगारा ऑस्पिटल में लाया गया है साथ लोगों को लाया गया है जिसमें से एक की यहां लादे तक के मौत हो चुकी है बागी छे जो है उनको यहां पर आप देख सकते हैं कि ट्रामा जो यूनिट है वहाँ पर भरती कराया गया है जो लोग आए हैं उनसे बात करने की कोशिश करते हैं आप जब फैक्टरी गया तो इसी ड्रेस अप में गया थे क्या अपने जो घर से ड्रेस पहने जाते हैं उसे गया थे इंकाम करने के लिए जो हम यही पहनते हैं अपने जाते हैं ज tell up हेया रंग से कोई आप लोगने कापड़ा उपड़ा हेलमेट … उपर कुछ न ली दिया जाता ना रेस गेह और जो मज़ूर है उनका कहना है कि करीबं आठ लोग ऑन उर अभी भी दबे हुए है और दूसरी लात अगर हम बात करें तो यह जो मज़ूर है भले यह घट आपात काल को लेकर क्या स्थिती है तमाम दावे किया जाते हैं लेकिन तीन घंटे हो गए तीन घंटे और वहां पर जो टीम है वो नहीं पहुंची थी तो मज़ूर के जान सस्ती होती है गरीब आदमी के जान सस्ती होती है जब वो मर जाता है तो एक मुआउजे की घोचना क कर दी जाती है उसके पहले जब वो जान खत्रे में लेकर बैठा रहते हैं तमाम शिकायते रहती है उस पर कोई खयाल नहीं रखा जाता जो एमर्जंसी डिपार्टमेंट है वहां से जो है ऑपरेट करने के लिए शायद ले जाया जा रहा है तो यह स्तिती जो है वो यहां पर है दनीमत है कि इनके जान बज गई है अलाकि डॉक्टर्स जो है उनका कहना है कि यह अभी खत्रे से बाहर है देखना यह है कि इस पूरे मामले में अपके स्थरी की चीज़े जो है वो खतरनाक भायानक जो जानकरिया है वो सामने आती है कि आम रपसे नवीन के साथ ममतला सामने आ रही है नाराज़गी शायद लोगों की बढ़ती जा रही है क्या अपडेट देखे ललीट वहाँ पर तनाओ की स्थिती है बड़ी संक्या में पुलिस फोर्स है वो बुलाए गया है ताकि किसी तरकी अपरी स्थिती है वो निर्मित ना हो क्योंकि जो कामगार है जो वहाँ पर लापता है उनके परिजन आये हुए है उनके अंदर नहीं जाने दिया है इसलिए तनाव की स्थिती निर्मित हो रही है कमपनी प्रबंदन की और से कोई भी वहाँ पर मौजूद नहीं है पुलिस के अलादिकारी प्रसासन के अलादिकारी जरूर मौजूद है और जिस तरह से ललीत जैसा की कमपनी का नाम है इस्पेसल ब्लास्ट तो ये कहा जा सकता है इस्पेसल लापरवाही ब्लास्ट हुई है वहाँ पर इतने बड़े पैमाने पर ब्लास्ट हुई है कि आप सोच सकते हैं पूरे दो मंजिला जो उनका सेट था वो उड़ चुका है और अभी भी कई जो कामगार है वो लापता बताए जा रहे हैं और द्योगी हासे के नाम से लेकर ललीट चतिस गड़ को जाना जाता आपको याद होगा कि 2009 में बाल को चिमनी हासा हुआ था जहां पर 42 बदूरों की मौत हुई थी इसी तरह पर रायगड के पावर प्लांट में 8 कामगारों की मौत हुई थी उचाई से गीर करके इसी तरह जिंदल में भी कर्मचारियों की बड़ी संख्या में मौत हुई थी तो जो 36 गड़ में जितने भी बड़े उद्योग संचालित हो रहे हों वहाँ पर जो हर समय इसरक और द्योगी हासे हैं वो होते रहते हैं और हासों के बाद मौवजे का मरहम जरूर लगाया जाता है ले बार अध्योगी प्रबंदन को जो राहत दे दी जाती है मामले दर्ज होते हैं अब जाज भी होगी लेकिन आखिर अध्योगी खासे कब रुकेंगे ये सबसे बड़ा सवाल है अभी भी तनाव की स्थिति है एस्टियारेप की टीम है उन्होंने रेस्क्यू कार सुरू कर पैसर से अधिक जो एस्टियारेप की टीम है वो वहाँ पर मوجود है दुर्ग और राइपूर की जो जियारेप की टीम है वहाँ पर अब सवों को तलासा जा रहा है लेकिन इतना हैवी ब्लाश था कि दस किलो मीटर तक आवाजें आई धमाके की आवाज सुनी गई भूकम की तरह थी दहल उठा था इसके अलावा जो 200-300 किलो की जो मसीने थी वो 400-500 की दूरी गई है बहुत बहुत धन्यवाद आपका यूगल इस तमाम जानकारी के लिए आगे भी आपके जरी अपडेट अपने दर्शों को तक पहुंचाएंगे बेमित्रा ब्लास से जुड़ा ए से पहले खाली करवाया जाता है राहत और बचाव के काम में SDRF की टीम जुटी हुई है और बड़ा हाथसा एक तरफ आग पर काबू पाना दूसरी तरफ तीन सैट अप यहाँ पर लगे हुए थे अभी तो मतलब कवई बास्ट नहीं है जो बास्ट हो गया था उसमें चे लों घायल हुए थे तो अभी तो स्थिथी कंट्रोल में है जो लोग कह रहे है कि उप्चार नहीं हो पा रहा है तो उनको क्या अदसे इन जाल मिलिया जाए हम बात कर रहे हैं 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 कि बात की जा रही है और इसके बाद सभी का उपचार है वो कराए जाएगा और इधार बिमित्रा जिले में जो सुबह बारूद फैक्टरी में जोरदार धमाका हुआ और उसके बाद इलाके के कई गाउं में मानो अफरत अफरी इस हाथ से में अब तक एक शक्स की मौत हुई है बारह से जादा लोग अभी लापता बताय जा रहे हैं छे घायलों को इलाज के लिए रायपूर रैफर किया गया हाथ से के बाद पूरे इलाके में दह्शत का माहौल है मामले की सूचना मिलते ही दमकल विभाग SDRF की टीम मौके पर पहुँची रहत और बचाव का काम शुरू किया गया इधर बेमेतरा ब्लास्ट की 36 गर सरकार नयाइक जांच करवाएगी इस बारे में सीम साय ने सोचल मीडिया एक्स पर ट्वीट किया सीम ने लिखा कि बोर्सी गाओं में स्थित बारूत फैक्टरी में हुए विस फोर्ट मामले की दंडादिकारी से जांच के आदेश दे दिये गए हैं मृतक के परिजनों को 5 लाग रुपए गायलों को 50-50 हजार की आर्थिक मदद के आदेश भी दे दिये गए हैं और बेमित्रा ब्लास्ट की नयाइक जांच होगी डेपीटी सेम अरुन साव ने भी यही बात कही है मृतकों के परिजनों को 5 लाख की मदद मिलेगी गायलों को 50-50 वजार की आर्थिक मदद दी जाएगी यही बात सीएम ने भी कही और यही बात डेपीटी सेम ने भी कही लगातार हम लोगों से संपर्क में हैं और यहां के राहत और बचावकार की सतत जानकारी ले रहे हैं सरकार की ओर से हटना में मृतब परिवार को पांच लाग रुपए की बवावजा धायलों के लिए पचास हजार रुपए इलाज की पूरी विवस्था सरकार की ओर से होगी और जो फैक्टरी के मालिक हैं उनके तरब से भी पहल हो रही है कि वे बुचित में आउजा दे तरम कानून के तरब से भी आउजा रमीकों को मिलना है वह भी सुनिश्चित किया जाएगा मजिस्ट्रियल इंक्वारी का भी आदेश करकर सरकार की ओर से डिरने किया गया है कि मजिस्ट्रियल इंक्वारी करेंगे विस्तरित इंक्वारी होगी और इंक्वारी में जो जब थे पाए जाएंगे उसके हिसाब से करेवाही होगी तो विधायक इश्वर साहूवी मौके पर पहुँचे उन्होंने का कि पूरे मामले की जाच करेंगे और जो भी दोशी होगा उसके खलाफ सख्त कारवाई की जाएगी की परताल करेंगे कि यहां पर यह लीगल चल रहा था कि इसकी पूरी जाट किये जाएंगे और जो भी इसमें दूसरे उसकी पर सक्सेस करवाई की बहुत सारे लोग गायब है 18 लोग अंदर गये थे 7 लोग मिलें मतलब 11 लोग अभी विला पता है रेस्क्यू के बाद ही पता चरही है केमरा पर से निम्रान कूरिशिक साथ इकलतिवारी नियुजेटिर रायपूर 36 इधर बीजापूर में 33 नकसलियों ने सरंडर किया है जंताना सरकार के 33 नकसलियों ने हार्ड कोर नकसलियों पर प्रतारदा के आरोप इन्होंने लगाए हैं बीजापूर SP के सामने इन्होंने आथियार डाले हैं जानकारी मिल रही है जैसे कि हम शुरुवाती दौर पे 25,000 रुपय का इनको एक राशी देते हैं इनिशेली उनको इस्टेबल करने के लिए उसके बाद जितनी ही नाम राशीर होती है वो कुछ समय पश्चात इनको दिया जाता है इनके बाद इनके पुनरवास के लिए भ अच्छे तरीके से कर से को जाले में ऑपरेशन को तेज कर दिया गया, सुक्मा में सुरक्षा बनों की नक्सली से मुद्वेड भुई है दियार जी के जवान पहुंचे हुए थे और ऑपरेशन अप तेज करद ही कुंटा के किद्रेल पाड एलाके में ये मुढभेड हुई है एक नकसली इसमें धेर किया गया है SP किरण चमहान ने इसकी पुष्टी की है किरण चमहान ने इसकी पुष्टी की है